जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग class 10th का जो एग्जाम आप लोगों का फाइनल एग्जाम 2025 को जो होने वाला है, जी हाँ 2025 हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि अभी चल रहा है 2024 और कुछ दिनों के बाद आप लोगों का जब फाइनल एग्जाम होगा तो वो साल होगा 2025 का, ठीक है। उसका जो एग्जाम पैटर्न है, किस तरह से एग्जाम आप लोगों का लिया जाएगा, उससे रिलेटेड कुछ सवाल हैं जो आज के इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे दो सवाल आपको दिख रहा होगा, ऐसे ऐसे ढेरों सवाल हम आपको आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जिससे आपका सारा का सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। इसके अलावा आपका जो भी सवाल होगा आप हमें कमेंट कर सकते हो, जल्द ही आपका उसका सॉल्यूशन भी हम आपके सामने लेकर आएंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लाइक कर दीजिएगा, सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए और आपकी तैयारी अच्छे से हो पाए। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा वो लग आपको 2025 में, इसके एग्ज़ाम पैटर्न पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि पॉइंट नंबर वन की परीक्षा जो होगी आपका वो कब होगी। तो ये जो परीक्षा होगी आप लोगों का, जो फाइनल एग्ज़ाम जो होगा आपका, वो लगभग आपका फरवरी महीना में तय है। कब है आप बाबू? फरवरी में आपका तय है। यानी कि आपको फरवरी का जो महीना है उसको आपको काउंट नहीं करना है, उसको आपको गिनती में नहीं लेना है कि आप फरवरी में भी तैयारी करोगे, ठीक है। वैसे जो टॉपर स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो आपका दिसंबर में तैयारियां छोड़ देते हैं, बाकी जनवरी और फरवरी जो उनका रिवीजन में जाता है। लेकिन अगर आप तैयारी कर रहे हो, अगर आपकी तैयारियां पीछे चल रही है तो फरवरी को आपको काउंट में नहीं लेना है। जुलाई का महीना ये चल रहा है, जुलाई भी आपका आधा लगभग समाप्ति हो चुका है, तो आप जुलाई को छोड़ दो। अगस्त, ठीक है, आपके पास अगस्त है, सितंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है, दिसंबर है और एक आपका जनवरी मिलेगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर आपके पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, कुल मिलाकर अब जो आपके पास समय बचा है फाइनल एग्जाम के लिए वो छः महीने का समय बचा है। और अभी भी अगर आपको लगता है कि आपके पास बहुत समय है तो यह आपकी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी, ठीक है। परीक्षा से रिलेटेड कोई भी सवाल होगा आप हमें कमेंट जरूर कीजिएगा और हाँ, हमें सपोर्ट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कम से कम पाँच दस लोगों को जरूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। चलिए दूसरा पॉइंट पे आते हैं कि परीक्षा अब कितना समय बचा है, ठीक है। परीक्षा कब होगा, तो ये सवाल इसी में कवर हो गया आपका कि परीक्षा में अब कितना बचा है, सिक्स माह समय बचा है आपका, ठीक है। छः महीने का टारगेट बनाइए, अब आपके पास छः महीने से ज़्यादा का समय बिल्कुल भी नहीं बचा है, ठीक है। परीक्षा आपका फरवरी में होगा और आपके पास जो अभी समय बचा है वो छः महीने का बचा है। पॉइंट नंबर तीन पे आते हैं, कहा इसमें कह रहा है कि परीक्षा में ऑब्जेक्टिव कितने नंबर का होगा। देखिए परीक्षा में जो पहले जो ऑब्जेक्टिव लिया जाता था वो 40 नंबर का ऑब्जेक्टिव प्रश्न आता था, ठीक है। तो बच्चे काफ़ी खुशी खुशी जो है एग्जाम देते थे और पास कर जाते थे, लेकिन अब इसको घटा कर कर दिया गया है 20 नंबर का। अब जो आपके पास ऑब्जेक्टिव आएगा वो 20 नंबर का आएगा, याद रखिएगा कितने नंबर का आएगा, 20 नंबर का आएगा, ठीक है। तो फिर बात उठती है कि परीक्षा में जो सब्जेक्टिव होगा तो क्या वो 80 नंबर का होगा? नहीं, अब जो आपका सब्जेक्टिव का जो एग्जाम होगा वो आपका होगा आपका जो होगा वो 60 मार्क्स का होगा। कितना होगा? 60, यानी कि 20 नंबर का ऑब्जेक्टिव, 60 नंबर का सब्जेक्टिव, टोटल हो जाएगा आपका कितना? टोटल हो जाएगा आपका 80। बचेगा जो आपका 20 वो हो जाएगा इंटरनल असेसमेंट, यानी कि प्रैक्टिकल का जो नंबर होता है या 10 नंबर वहाँ से आपको दिया जाएगा। आप जो 10 नंबर का जो ग्रेस मार्क्स मिलेगा वो आपका जो अभी वीकली टेस्ट हो रहा है यहाँ से भी आपको देने का प्रावधान होता है। ठीक है, बात करते हैं हम लोग पास होने के लिए नंबर लाना है कम से कम कितना, यानी कि कम से कम कितना नंबर लेकर आएंगे कि हम पास कर जाएंगे। तो कम से कम आपको 33 नंबर ला लेकर आना होगा। बात समझ में आई? कितना लाना होगा? 33 नंबर लाना होगा। और ये आपका थ्योरी का मार्क्स होता है, याद रखिएगा ये आपका थ्योरी का होता है 33%। ठीक है, तो ये जो होता है वो आपका थ्योरी का होता है, यानी कि आपका जो ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है, आपका जो ऑब्जेक्टिव होगा और जो आपका सब्जेक्टिव होगा, ठीक है ना, इन दोनों को मिला करके आपको कम से कम जो है 33% नंबर लाना है, और प्रैक्टिकल का नंबर मिला करके टोटल 33% भी होना चाहिए। दोनों में अंतर है, ठीक है, तो इस बात को समझ लीजिएगा। बात करते हैं कि कौन सी बुक जो होगी वो आपके लिए बेस्ट होगी, यानी कि कौन सा किताब पढ़ करके आप अच्छा से अच्छा नंबर ला सकते हो। तो मेरे अकॉर्डिंग जितना मेरा जो है आपको जितने भी स्टूडेंट से बात हुआ है, तो देखिए जो जो टॉपर होते हैं, ये मैं दो तरह का, नॉर्मल एक होता है आपका टॉपर, ठीक है, एक होता है आपका नॉर्मल स्टूडेंट्स, एक होता है बिल्कुल लोअर स्टूडेंट्स, ठीक है। मैं तीनों तरह के स्टूडेंट्स की बात करता हूँ। जो टॉपर होते हैं ना, जिनका सपना होता है, वो ऑल ऑल Syllabus को वो कंप्लीट करते हैं। याद रखिएगा, वो ऑल Syllabus यानी 100% वो कवर करते हैं, तभी वो टॉप करते हैं, वरना कोई भी तुक्का मार करके टॉप नहीं करेगा। बात समझ में आया? लेकिन जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो क्या करते हैं उसके बारे में भी हम आपको डिस्कस करेंगे कि वो तो जो इम्पोर्टेंट्स जो कहीं से भी वो पढ़ते हैं तो सबसे पहले वो इम्पोर्टेंट्स क्वेश्चन को ध्यान देते हैं, वीकली टेस्ट जो आपका लिया जा रहा है उसको ध्यान में रखते हैं, और अंतिम में जो मॉडल प्रश्न पत्र जारी होता है उसको वो लेकर चलते हैं। इससे वो अच्छा से अच्छा नंबर ले आते हैं। अगर हम लोअर स्टूडेंट्स की बात करेंगे तो लोअर स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए, जो लोअर होते हैं, जो बिल्कुल मतलब कि पढ़ाई में ज़्यादा कमज़ोर होते हैं ना, तो वो ज़्यादा फोकस जो है आप लोगों का जो है मॉडल प्रश्न पत्र पे ध्यान देते हैं। ठीक है, ये प्रीवियस ईयर मॉडल प्रश्न भी हो सकता है और आपका प्रेजेंट में जो मॉडल प्रश्न पत्र दिसंबर के महीने में जारी होता है वो उस पर भी हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो में अगर किसी बात में कोई कमी रह गई है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, अपना सवाल कमेंट कीजिए, और हाँ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके कम से कम 8-10 लोगों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.